दूसरों की खुशी में खुश रहने की जो आदत होती है ना, वो कोई हम हिंदुस्तानियों से सीखे। भाई अपने Elon Musk का एकदम मस्त हो गया है, लेकिन उनकी मस्तानी चाल से ज़्यादा मस्त हुए पड़े हम भारतीय लोग। कल से ही देख रहा हूँ इतने सारे लोगों ने Elon Musk को Twitter खरीदने की बधाई दे डाली है, बिना अपनी उसमें बड़ी फ़ोटो और Elon Musk की छोटो छोटी फ़ोटो लगाए इतने सारे लोगों ने बधाई दे डाली है कि कुछ कहने को नहीं। हालांकि उनके पास अब तक जिसका फ़ोन चला जाना चाहिए था लाउड स्पीकर के पे डाल के कि बहुत बहुत बधाई, उसने अभी तक बधाई नहीं दी है, इसलिए हम इसको भी पूरी तरह से बधाई की पूर्णाहुति नहीं मानेंगे। लेकिन हाँ, मज़ा तो आता ही है यार। अपने यहाँ के लोग इतने ज़्यादा संतोषी हैं कि बाहर दूर गांव में बैठे कोई आदमी ने कोई बड़ा काम कर दिया तो उसमें एकदम बढ़िया से खुश हो गए। यही होना भी चाहिए। हमारा दर्द जो है ना, कहते हैं कि दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है, यही सोच के रखना चाहिए। खुशी देखो यार कितनी फैली पड़ी है। Elon Musk ने 44 बिलियन में Twitter खरीद लिया। कई जगह बताया जा रहा है कि कई देशों की इकोनॉमी भी 44 बिलियन की नहीं है। कहा जा रहा है कि अपना जो ये पड़ोसी देश है श्रीलंका, ये दिवालिया हो गया, इस पर 45 बिलियन का कर्ज है। यानी अगर वो कर्ज चुका दें तो भाई साहब Elon Musk जो हैं वो श्रीलंका को भी खरीद सकते हैं। और पता नहीं इतने कैसे छोटे-छोटे देश खरीद सकते हैं। लेकिन उनके पास जो पैसा तो है, पैसा है उनके पास, नीयत भी है, बच्चों के खेलने वाली चीज़ें वो खरीद लेते हैं। आज Twitter खरीद लिया, कल को Facebook खरीद लेंगे, व्हाट्सएप खरीद लेंगे, सब खरीद लेंगे। लेकिन उनके पास अभी इतना पैसा और इतना विज़न नहीं है कि वो किसी देश की सरकार खरीद लें। और दुनिया में ऐसे अरबपति खरबपति भी हैं जो सरकार चलाते हैं देश की। बहुत दूर आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर ध्यान से देखेंगे तो सब कहते हैं ना, आंखों देखी फिल्म जो है उसमें संजय मिश्रा कहते हैं कि आंखें खोलो सब यही है। तो भाई साहब सब यही है तुम्हारे पास, बस आंखें खोलने की देर है। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात पे हो रही है कि Elon Musk से इस काम के लिए यहाँ के आम लोग खुश हैं। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है। जैसे ही Twitter बिका, लोगों ने Elon Musk से अपनी डिमांड्स भी रखनी शुरू कर दी, पूरी लिस्ट थमा दी उनको कि हमको एडिट बटन चाहिए, हमको इसमें शब्दों की, अक्षरों की सीमा बढ़ाइए, हमको गाली लिखने में प्रॉब्लम होती है, पूरी बात तो लिख देते हैं लेकिन लास्ट में गाली बच जाती है तो उसके लिए हमको अगला ट्वीट लिखना पड़ता है। और हमारा काम सिर्फ ब्लू टिक से नहीं चलेगा, हमको पिंक टिक भी चाहिए, ग्रीन टिक भी चाहिए और ऑरेंज टिक भी चाहिए। सब लोग मांगने मांग वाले कौन है ये सब आप जान ही गए होंगे। तो इस तरह की डिमांड्स आ रही हैं। मतलब ये आप समझ रहे हैं, जिनको मम्मी उसके कहने पर मैगी बना के नहीं दे रही वो Elon Musk से डिमांड रख रहे हैं। ये होती पॉजिटिविटी, इसको कहते हैं उम्मीद, होप। इसी पर दुनिया चल रही है, टिकी हुई है। और सुनो, अपने यहाँ के Paraga Agrawal की भी चिंता होने लगी है। अरे भाई क्या करें, हमारे देश का खून है, अगर उनकी नौकरी संकट में आएगी तो हमको चिंता होगी ही। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अगर Twitter का भविष्य वैसे भी अनिश्चित है तो हो सकता है कि Paraga Agrawal की नौकरी चली जाए, Twitter के सीईओ पद से वो निकाल दिए जाएं, तो फिर उनके पास क्या ऑप्शंस बचते हैं? अग्रवाल स्वीट्स में जाएंगे या अग्रवाल बिल्डिंग मटेरियल्स खरीदेंगे। मज़े की बात यह है कि Paraga Agrawal की नौकरी की चिंता है और अपने यहाँ अपने देश के 9 करोड़ लोगों ने एकदम कंटाल के, एकदम परेशान होके, पस्त होके नौकरी की इच्छा करनी ही बंद कर दी है, नौकरी को ढूंढना ही बंद कर दिया है। ये होती है पॉजिटिव एनर्जी, ये होती है उम्मीद। क्या समझ के रखे हो यार Elon Musk, दुनिया खरीद लोगे, इतना पैसा तुम्हारे पास, सब कुछ नहीं खरीद पाओगे। और दुनिया में हर चीज़ बोली लगाने वाली होती भी नहीं, हर चीज़ की कीमत भी नहीं होती है। लेकिन मेरे पास एक चीज़ है, ये देखो, ये मेरे पास ये वाला ये वाला लैपटॉप है भाई साहब, इसकी अगर सही सही कीमत वो लगा दें तो मज़ा ही आ जाएगा।